दोस्तों, यदि a plus B plus C बराबर जीरो तो a square upon B C plus B square upon C A plus C square upon A B का मान क्या होगा, कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसको सॉल्व करना बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले हम लिखेंगे a square upon B C plus B square upon C A plus C square upon A B. इसे और सिंप्लीफाई करेंगे। तो इसे और सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करेंगे, जब भी फ्रैक्शन में कोई नंबर दिए होते हैं तो उनका हम एलसीएम लेते हैं उनको सम करने के लिए। तो इनका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आ जाएगा ए बी सी आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे बी सी है तो यहाँ पे बी सी से हम भाग करेंगे ए बी सी में, तो ए मिलेगा हमें, ए का गुणा कर देंगे ए स्क्वायर में, तो यहाँ पे हो जाएगा ए क्यूब प्लस यहाँ पे हो जाएगा बी क्यूब प्लस यहाँ पे सी क्यूब हो जाएगा। ठीक है, अब ये थोड़ा सिंप्लीफिकेशन रूप हो गया इसका। अब इसके बाद एक चीज यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है, अगर दिया होता है, यदि यहाँ पे लिखिए, यदि a plus B plus C बराबर जीरो तो a cube plus B cube plus C cube बराबर होता है थ्री ए बी सी। ठीक है, ये होता है थ्री ए बी सी। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे थ्री ए बी सी। अब बटे में क्या है, ए बी सी। अब ए बी सी से ए बी सी कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा क्या, थ्री बच जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अगर ये आपको थियरम पता नहीं है, ठीक है, तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट अपनाना पड़ेगा। अब जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है a plus B plus C बराबर जीरो और हमें सॉल्व करना है, तो हमें देखिए a cube plus B cube plus C cube का रूप मिल रहा है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे उसके लिए डिटेल में सॉल्व करने के लिए a plus B plus C बराबर जीरो है, तो इसका क्या करेंगे, हम क्यूब लेंगे। ठीक है, तो इसका क्यूब लेंगे जब, तो हमें क्या मिलेगा, a plus B plus C का क्यूब कर दीजिए और बराबर में यहाँ पे जीरो, इसका भी क्यूब करेंगे तो ये भी जीरो ही मिलेगा। ठीक है, अब देखिए क्यूब जब करेंगे तो क्या होगा, a plus बी का क्यूब प्लस सी का क्यूब और इसके बाद plus three A plus B, B plus C और सी प्लस ए मिलेगा और इसके बराबर में जीरो मिलेगा। ठीक है, और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है a plus B plus C बराबर जीरो, तो यहाँ से हमें क्या चीजें मिल सकता है। अगर a plus B की वैल्यू निकालनी हो तो क्या करेंगे, c को बराबर के इधर ले आएंगे, तो यहाँ से हमें a plus B बराबर माइनस सी मिल जाएगा, और b plus सी जब करेंगे तो a को इधर करेंगे तो माइनस ए हो जाएगा, और c plus ए करेंगे तो माइनस बी मिल जाएगा। ठीक है, अब ये वैल्यू अगर हम यहाँ पे पुट कर देते हैं तो हमें मिलेगा a cube plus B cube plus C cube plus three, अब ब्रैकेट में क्या हो जाएगा माइनस सी, यहाँ पे माइनस ए और यहाँ पे माइनस बी बराबर जीरो। ठीक है, और सिंप्लीफाई करिए तो a cube plus B cube plus C cube, अब देखिए यहाँ पे तीन बार माइनस है, तीन बार जब गुणा करेंगे तो माइनस आएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री ए बी सी बराबर जीरो। अब यहाँ से देखिए यहाँ पे minus A three A B C है बराबर जीरो है, तो इसको बराबर के इस साइड ले आइए, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से हमें क्या मिल गया, A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। यही जो कि हमने आपको बताया कि अगर कहीं भी a plus B plus C बराबर जीरो होता है तो आप ये चीजें याद रखिए, a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी, ये प्रॉपर्टी होती है, थियरम है ये एक algebra में। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी रही वीडियो? वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.